हेलो बच्चों, आज <clears throat> NCERT class 11th mathematics exercise 3.3, 3.2 तक का वीडियो हमने बना लिया है, आप उसको देख सकते हैं। एक 11th class की प्लेलिस्ट पड़ी हुई है मैथमेटिक्स की, उसमें <clears throat> सभी वीडियो हैं। देखिए 3.3 में जो फार्मूले यूज़ हो रहे हैं वे फार्मूले ऑलरेडी हमने बना दिए हैं, ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक हम दे देंगे, देख लीजिएगा। फार्मूले याद नहीं होंगे तो गड़बड़ है। हाँ, यहाँ थोड़ा दिक्कत ये है कि हमारी राइटिंग थोड़ा सा माशाअल्लाह है, लेकिन अब राइटिंग बना जाइएगा, दिखेगा पूरा, लेकिन अब ये है राइटिंग है तो है। इसका पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? पहला क्वेश्चन कह रहा है कि find the value of, value prove करने के लिए दिया गया है, sine square pi by six, sine square pi by six plus cos square pi by three plus cos square pi by three minus tan square pi by four is equal to one by two proof करना है, <clears throat> माइनस वन बाई टू प्रूफ करना है, ऐसा दिया हुआ है। कुछ नहीं है, वैल्यू रख दीजिए उठा करके। कुछ लोगों को पाई में दिक्कत होती है, पाई का मतलब 180 डिग्री होता है, तो आप चाहो तो इसको एल एच एस ले लिया हमने, इसको ले सकते हैं साइन स्क्वायर। अगर आपको चाहें तो आप इसको वन एट्टी अपान सिक्स कर सकते हैं, तो वन एट्टी अपान सिक्स क्या होगा, छह अठारह, sine square thirty plus pi by three का मतलब one eighty upon three, three six जा, तो ये आएगा कॉस स्क्वायर सिक्सटी और minus tan square forty five degree. ये डिग्री में हमने कन्वर्ट कर लिया जानबूझ करके, आप मत करिए, कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> अब देखिए वैल्यूज, इस स्क्वायर का मतलब होता है कि जो भी वैल्यू आप रखेंगे उसका होल स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। तो आप इसको क्या करेंगे, ये, ये साइन थर्टी की वैल्यू क्या होती है, साइन थर्टी की वैल्यू होती है वन बाई टू का स्क्वायर कर दीजिए। कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या होती है, वन बाई टू का स्क्वायर कर दीजिए। टेन फोर्टी फाइव वैल्यू क्या होती है, वन का स्क्वायर कर दीजिए। तो वन बाई टू बोले तो one by four plus one by four minus one. अब इतना कैलकुलेशन तो आपका स्ट्रांग होगा ही कि one by four plus one by four बोले तो two by four minus one, यानी ये आ जाएगा वन बाई टू माइनस वन। तो एलसीएम लोगे टू तो आएगा one minus two is equal to minus one by two. This is the value of right hand side, ठीक। This way you will do it, okay. ये है फर्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। Come to the second question.
इसको नोट कर लीजिएगा, समझ में आ गया होगा, इसमें समझने वाला कुछ है भी नहीं, केवल आपको वैल्यूज़ देखनी है। इसमें कुछ फार्मूले हैं जिन्हें हम इस्तेमाल करेंगे, उनका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और अगर आपको लगे कि ठीक-ठाक बता रहे हैं हम, तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको लगे तो, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, two sine square pi by six, two sine square pi by six plus cosec square seven pi by six plus cosec square seven pi by six into में है cos square pi by three, cos square pi by three. हमने एल एच एस ले लिया है, आर एच एस में क्या लाना नहीं बताएंगे, नहीं बुक में लिखा हुआ है, आप देख लोगे, थ्री बाई टू लाना है, ठीक है। देखो जैसा कि हमने कहा कि पाई दिक्कत क्रिएट करता है सबको, मैं पाई को हटाई देता हूँ। ये टू साइन स्क्वायर, देखो पाई का मतलब वन एट्टी डिग्री और वन एट्टी बाई सिक्स छत्रू अठारह, यानी साइन स्क्वायर तीस हो जाएगा, plus cosec square seven pi by six, pi by six हो जाएगा आपका तीस और सात रुके इक्कीस, दो सौ दस डिग्री इंटू कॉस स्क्वायर ये हो जाएगा सिक्सटी डिग्री। अब चूंकि दो सौ दस की वैल्यू हमको नहीं मालूम, तो आपको वन एट्टी प्लस थीटा बहुत सारे फार्मूले आपको मालूम है, तो आप इसको इस तरीके से कर सकते हैं। टू साइन स्क्वायर, अभी वैल्यू नहीं रख रहे हैं जानबूझ करके, थर्टी डिग्री प्लस, अब क्यों नहीं रख रहे हैं भाई, अभी कॉसेक बेचारा कहेगा हमारी वैल्यू नहीं है साहब, साइन आप हैं, आप मतलब भी हो गए हो, इसलिए हम साथ साथ रखेंगे। दो सौ दस को लिख सकते हैं एक सौ अस्सी प्लस थर्टी और इंटू कॉस स्क्वायर सिक्सटी डिग्री। देखिए two sine square thirty cosec one eighty plus theta, आपको बताया जा चुका है कि वन एट्टी वाले जो चेंजेस अपने आप में होंगे, कॉसेक नहीं होंगे, और वन एट्टी प्लस जो होगा वो फोर्थ थर्ड क्वाड्रेंट में होगा। भाई वन एट्टी आप जानते हैं कि वन एट्टी यहाँ से यहाँ तक एंगल होता है, और कुछ भी प्लस करोगे तो थर्ड में आ जाओगे, और ए एस टी सी के हिसाब से थर्ड में टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं और सब निगेटिव होते हैं, तो ये माइनस आ जाएगा, माइनस कॉसेक थर्टी, और उसके साथ उसका लगा है स्क्वायर, तो अल्टीमेटली वो पॉजिटिव हो जाना है, लेकिन फिलहाल तो वैल्यू आएगी ना। ये वन एट्टी प्लस थीटा और ये सब आपको बताए जा चुके हैं, उन्हें जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। और इंटू कॉस स्क्वायर सिक्सटी तो आएगा टू। अब वैल्यू रखते हैं, साइन थर्टी की वैल्यू क्या होती है, वन बाई टू का स्क्वायर। अब चूंकि देखिए माइनस का <clears throat> स्क्वायर हो चुका है तो दैट विल बिकम पॉजिटिव, तो प्लस कॉसेक थर्टी, साइन थर्टी का उल्टा कॉसेक होता है तो ये टू हो जाएगा का स्क्वायर, और कॉस सिक्सटी वन बाई टू का स्क्वायर, तो ये आएगा टू इंटू, ये आएगा वन बाई फोर प्लस टू का स्क्वायर फोर, और वन बाई टू का स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, ये वन बाई फोर होगा, फोर फोर कैंसिल आउट, टू टू जार, तो one by two plus one value will be three by two. This is left hand side, this you have to do, you have to prove. हमने एल एच एस नहीं लिया था, वो अंडरस्टूड है, एल एच एस ले ही लिया। ओके, देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, cos square pi by six plus cosec pi by six five pi by six plus three tan square pi by six is equal to six. ठीक है, वही पाई की दिक्कत जो हो रही है आपकी कि पाई बाई सिक्स करोगे तो आएगा वन एट्टी अपान छः, छत्तीस अठारह, यानी कि तीस डिग्री लिखा हुआ है। तो इसको एल एच एस में क्या लिखोगे, इसको इसको लिखोगे कॉसेक, सॉरी कॉस है, कॉसेक नहीं है, कॉसेक तो उसका पड़ोसी है, तो ये आएगा cos square thirty degree plus cosec, देखो ये थर्टी है और थर्टी का पाँच से मल्टीप्लाई करो तीस पच पंद्रह, एक सौ पचास डिग्री हो जाएगा, प्लस थ्री टेन स्क्वायर और pi by six thirty degree. मैंने एल एच एस लिया है। अब कॉस थर्टी की वैल्यू क्या होती है, टेबल आपके पास है, वैल्यूज आपको याद होंगी। कॉस थर्टी की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर प्लस कॉसेक वन फिफ्टी की वैल्यू नहीं मालूम, तो हम कॉसेक वन फिफ्टी को लिखेंगे कॉसेक वन एट्टी माइनस थर्टी और प्लस थ्री, और टेन थर्टी की वैल्यू होती वन बाई रूट थ्री का स्क्वायर। अब वैल्यू उठा के रख दीजिएगा। अब चूंकि अभी हमने बताया है कि वन एट्टी वाले जो फार्मूले होते हैं, चाहे वो वन एट्टी प्लस थीटा हो चाहे वन एट्टी माइनस थीटा हो, ये अपने आप में चेंज होते हैं। तो टेन अपने आप में, कॉसेक अपने आप में चेंज होगा, ठीक है। और वन एट्टी माइनस कहाँ पे होगा भाई, यहाँ से यहाँ तक पूरा एंगल वन एट्टी होता है, उसमें कुछ भी आप माइनस करोगे तो you will remain in the second quadrant, और सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉसेक क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो ये आएगा आपका root three by two square करोगे तो आए कितना आएगा, थ्री बाई फोर, ये कॉसेक थर्टी हो जाएगा, कॉसेक थर्टी हो जाएगा plus three into one by three, three three cancel हो गया, तो ये आ गया three by four plus cosec thirty की वैल्यू, साइन थर्टी का उल्टा होता है, साइन थर्टी की वैल्यू क्या होती है वन बाई टू, इसका उल्टा करेंगे तो टू आएगा प्लस वन आएगा, तो ये आएगा एलसीएम लीजिए तो तीन बटे चार प्लस ये हो जाएगा तीन, इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा तीन प्लस चार तीन बारह बटे तीन, बारह तीन बटे चार, बारह तीन पंद्रह बटे चार, ये पंद्रह बटे चार यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। सॉरी सॉरी ये लिखने में गलती हो गई है, ये कॉट स्क्वायर है, तो कॉट यहाँ पर कॉट स्क्वायर है और कॉट स्क्वायर थर्टी की जो वैल्यू होती है वो रूट थ्री का स्क्वायर होती है, ठीक है। ये वैल्यू गलत हो गई है, अब आप दिमाग लगाएंगे कैसा मूर्ख आदमी है, गलत गलत लिखता है। नहीं, मूर्ख नहीं हूँ, वो लिखने में दिक्कत हो जाती है। तो ये कॉट थर्टी है तो ये रूट थ्री होता है, इसका स्क्वायर करोगे थ्री आएगा, तो थ्री प्लस इसकी वैल्यू कितनी है two plus one that is six, that is equal to right hand side. Writing ज़रा गंदी है, फिर भी साफ साफ लिखने की कोशिश की है। Okay, note down this question. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, two sine square three pi by four plus two cos square pi by four plus two sec square pi by three की वैल्यू टेन होती है। ठीक है, फिर सिंपली वैल्यू रख दीजिए उठा करके, एल एच एस रखिए। पाई में फिर दिक्कत होती है, पाई बाई फोर पाई एक सौ अस्सी होता है, चार से डिवाइड करोगे कितना आएगा पैंतालीस, तो ये आ जाएगा टू साइन स्क्वायर पैंतालीस मल्टीप्लाई बाई तीन एक सौ पैंतीस डिग्री है ना, और प्लस टू कॉज स्क्वायर पैंतालीस डिग्री और प्लस टू सेक स्क्वायर साठ डिग्री। अब आप कहेंगे हमको तो मालूम है पाई से, आप काहे को कन्वर्ट कर रहे हो, चलिए कोई दिक्कत नहीं, आप मत कन्वर्ट करिए तभी आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए चूंकि साइन एक सौ पैंतीस का मान नहीं मालूम है तो एक सौ पैंतीस को क्या कर सकते हो, एक सौ अस्सी माइनस पैंतालीस, वैल्यू एक साथ लिखेंगे, टू कॉज स्क्वायर पैंतालीस plus two sec square sixty degree. अब देखिए चूंकि एक सौ अस्सी वाले फार्मूले अभी हमने बताया अपने आप में चेंज होते हैं, तो साइन एक सौ अस्सी माइनस थीटा साइन थीटा होगा, और अभी हमने बताया है कि एक सौ अस्सी माइनस कहाँ पर रहेगा, सेकेंड क्वाड्रेंट में, और सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है, तो this will come two sine square forty five degree plus two cos square forty five degree plus two sec square sixty degree. Sorry से सॉरी नहीं, सही है, सॉरी कहने की आदत पड़ गई है। टू साइन फोर्टी फाइव वैल्यू क्या होती है, वन बाई रूट टू का square plus two cos forty five one by root two का square plus two sec sixty की वैल्यू क्या होती है, कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है वन बाई टू, और सेक सिक्सटी उल्टा होता है तो ये टू हो जाएगी स्क्वायर। तो इसको खोलिए, टू इंटू ये वन बाई टू आएगा प्लस टू इंटू ये वन बाई टू आएगा प्लस टू इंटू ये फोर आएगा, ये ये कट गया, ये कट गया, वन प्लस वन चार दूनी आठ, value will come ten, that is R H S. अब, अब आप कहेंगे सब क्वेश्चन तो एक जैसे इतने इजी क्वेश्चन क्यों दिए गए हैं, वो जानना चाहता है एग्जामिनर, एग्जामिनर भाई बुक में जो क्वेश्चन है वो एग्जामिनर के लिए है ना, आपको बोर्ड में लगाने हैं ना, वो जानना चाहता है कि आपको ये वैल्यूज मालूम है नहीं मालूम, ठीक, वैल्यू याद करनी पड़ेगी। ठीक है, नोट करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ का फर्स्ट पार्ट कि साइन 75 डिग्री की वैल्यू निकालिए। अब देखिए ध्यान से भाई, 75 डिग्री तो हमको मालूम नहीं है, हमको जीरो डिग्री, थर्टी, फोर्टी फाइव, सिक्सटी और नाइन्टी तक याद कराई गई है। टेबल दे करके तो हम कुछ भी लिख सकते हैं। तो 75 को ऐसे दो पार्ट में ब्रेक करिए, ऐसे दो पार्ट में जिनके एंगल्स मालूम हो। तो हम जानते हैं इसको लिख सकते हैं हम साइन 75 लिख सकते हैं 45 प्लस 30, क्योंकि अब सम करोगे तो 75 आएगा, ठीक है। और हमारे पास एक फॉर्मूला होता है साइन ए प्लस बी का, अगर दो एंगल का सम दिया हो तो साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है sine A into cos B minus cos A into sine B. ये साइन ए प्लस बी का फार्मूला होता है, sine A into cos B minus cos A into sine B, ये फार्मूला होता है। तो यहाँ पर ए 45 हो गया, बी आपका 30 हो गया, तो इसको क्या लिख सकते हैं, sine 45, sine 45 degree into cos 30 plus cos 45 degree into sine 30। बस वैल्यू उठा कर रख दो। साइन 45 की वैल्यू क्या होती है, one by root two, sine thirty cos thirty root three by two, cos forty five one by root two, sine thirty one by two. अब आप साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ two under root two LCM हो जाएगा, जिसको लघुत्तम कहते हैं, टू अंडर रूट टू, और ये रूट थ्री प्लस वन इसका आंसर आ जाएगा। This is the value of sine 75 degree, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट इसका जो है वो टेन फिफ्टीन डिग्री, इसको नोट कर लीजिएगा, टेन फिफ्टीन डिग्री। अब 15 डिग्री एंगल हमको मालूम नहीं, तो 15 डिग्री को ऐसे दो पार्ट में ब्रेक करिएगा जिसके एंगल्स की वैल्यू आपको मालूम है। सेकेंड के 45 माइनस 30 चलेगा, हमने कहा 60 माइनस 45 चलेगा, बोले बड़ा क्यों लिखें, तो चलिए आप 45 माइनस 30 कर दीजिए, आपकी बात मान लेते हैं, 45 माइनस 30। अब यहाँ पर टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा दो, तो एज we know that, आप चाहें तो हर क्वेश्चन में फॉर्मूला आप लिख सकते हैं। We know that tan A minus B is equal to tan A minus tan B upon one plus tan A into tan B. ये टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला होता है। सो, जब यहाँ अप्लाई करेंगे आप टेन 45 माइनस 30 में, तो साफ साफ दिख रहा है कि ए की जगह 45 आया है और बी की जगह 30 आया हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा, tan 45 minus tan 30, ये डिग्री समय चल रहा है, upon 1 plus tan 45 into tan 30। Tan 45 value क्या होती है, 1, tan 30 one by root three upon one plus one into one by root three. अब थोड़ा सा एलसीएम एलसीएम लेना आपको आता होगा, रूट थ्री यहाँ एलसीएम लेंगे तो ऊपर क्या हो जाएगा, root three minus one upon root three, और देखिए ये चूंकि वन से मल्टीप्लाई होगा तो वन बाई रूट थ्री आएगा, रूट थ्री एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, root three plus one upon root three, root three root three cut जाएगा, तो आ जाएगा root three minus one upon root three plus one. अब देखिए आंसर जब भी हम देते हैं तो हमको छोटे क्लासेस से बताते हुए हमको टीचर आ रहे हैं कि डिनोमिनेटर हमेशा रेशनलाइज होना चाहिए। तो इसको रेशनलाइज करने का तरीका क्या होता है, इसके कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई कर दो। तो हम करेंगे क्या, ये है रूट थ्री माइनस वन और नीचे क्या है रूट थ्री प्लस वन। नीचे का कॉन्जुगेट क्या होगा, रूट थ्री माइनस वन से ऊपर नीचे हमने मल्टीप्लाई कर दिया। क्यों किया भाई, क्योंकि हम डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करना चाहते हैं, जिसको कहते हैं परिमेय बनाना, ठीक है। अच्छा ऊपर ध्यान से देखें तो ये रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर लिखा हुआ है और नीचे A plus B A minus B, this the formula of A square minus B square, तो ये हो जाएगा थ्री माइनस वन। इसका होल स्क्वायर खोल दो तो A square plus B square minus two A B upon ये टू होगा, देखो ये थ्री प्लस वन <clears throat> four हो जाएगा, तो ये आ जाएगा four minus two root three upon two, two से डिवाइड कर दो तो two minus root three is your answer, ठीक है। इसको नोट कर लीजिएगा। देखिए सिक्स क्वेश्चन कह रहा है कि cos pi by four minus x into cos pi by four minus y minus sine pi by four minus x into this is equal to sine x plus y. देखिए हमको नहीं आता ये, एक चीज मुझे दिख रहा है। अच्छा पाई को फोर्टी फाइव नहीं लिखेंगे भाई, पाई बाई फोर को पाई बाई फोर ही लिखेंगे, कोई दिक्कत नहीं, इतना आप जानते हैं। देखिए अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ भी pi by four minus x आ रहा है और यहाँ भी आ रहा है। तो पहले हमने एल एच एस नोट कर लिया, नोट कर लिया मतलब हमने नोट कर लिया, अब आप अपने आप नोट करिए। फिर हमने अपनी कन्वीनियंस के लिए क्या किया कि जो pi by four minus x है ना, इसको ए मान लिया और pi by four minus y जो है ना उसको हमने बी मान लिया। थोड़ा सा ऐसा मानने से कुछ दिखने लगेगा आपको, है ना। तो यहाँ रखोगे तो क्या आएगा, we get, यहाँ क्या आएगा, यहाँ आएगा cos A into cos B minus sine A into sine B. ध्यान से देखिए फार्मूला किसी चीज़ का लिखा है, cos A cos B minus sine A sine B is the formula of cos A plus B. तो एक्चुअली में ये कॉज ए प्लस बी का फार्मूला लिखा हुआ है, ठीक है। क्योंकि हमने फार्मूला बनाने के लिए नहीं, थोड़ा फार्मूला टाइप का फील आने के लिए हमने ये माना था। तो आप वैल्यू उठा कर रख दो तो क्या आएगा, कॉज ए की वैल्यू क्या आएगी, pi by four minus x plus pi by four minus y. अगर ध्यान से देखिए तो पाई बाई फोर बोले तो पैंतालीस, पाई बाई फोर बोले तो फोर्टी फाइव, नहीं मतलब एक पैंतालीस हिंदी वाला, एक फोर्टी फाइव इंग्लिश वाला, तो ये आ जाएगा नाइन्टी। तो इसको ऐसे ही लिखिए, इसको नाइन्टी अलग कर दो और माइनस कॉमन ले लो और ये कर दो एक्स प्लस वाई। अब cos ninety minus theta is the formula of sine theta, तो this is the sine x plus y.
और हमें लगता है यही राइट हैंड साइड में है आर एच एस, तो ये हैंड्स प्रूव्ड हो गया, यही आपको प्रूफ करना था, ठीक है। This is the six question, formula based exercise है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ओके, देखिए सेवेंथ क्वेश्चन कह रहा है कि tan pi by four plus x upon tan pi by four minus x is equal to this, you have to prove it. हमको नहीं मालूम कैसे प्रूफ होगा। एक चीज़ हमको दिख रही है, हम पाई को वन एट्टी हम नहीं लिखेंगे, पाई फोर फोर्टी फाइव होता है। हम यहाँ पर टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है। एल एच एस हमने ले लिया है, टेन ए प्लस बी अभी हम बता चुके हैं कि tan A plus tan B upon one minus tan into tan B. तो देखिए इसको क्या लिखेंगे हम, टेन ए बोले तो pi by four plus tan x upon one minus tan pi by four into tan x. अब देखो चूंकि जो डिनोमिनेटर है ना वो पूरे के अपान में आएगा, तो हम इस लफड़े से बचने के लिए ये न्यूमरेटर है और हम बीच में डिवाइड का साइन लगा देते हैं, डिनोमिनेटर को अलग कर देते हैं। ये डिनोमिनेटर है, यहाँ पर टेन ए माइनस बी लगेगा, तो यहाँ फॉर्मूला क्या बनेगा, tan pi by four minus tan x upon one plus tan pi by four into tan x, ठीक है। अब टेन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू क्या होती है, वन, तो this will become one plus tan x upon one minus tan x. ये तो हो गया आपका न्यूमरेटर डिवाइडेड बाई, यहाँ पर क्या आएगा, इसकी वैल्यू वन होती है, तो one minus tan x upon one plus tan x. अब डिवीजन का साइन हटाने का तरीका क्या होता है, मल्टीप्लाई करके इसको पलट दीजिए, तो ये हो जाएगा, हो जाएगा आपका one plus tan x upon one minus tan x into, ये ऊपर जाएगा one plus tan x upon one minus tan x. ज़रा ध्यान से देखिएगा, one plus tan x, one plus tan x दो बार है, मल्टीप्लाई में है ना ये चीज़, तो अलग अलग ब्रैकेट बंद कर दो, और नीचे वाली चीज़ भी दो बार है, तो इसको लिख सकते हैं one plus tan x upon one minus tan x का होल स्क्वायर, और यही आपके राइट हैंड साइड में प्रूफ करना है। ये राइट हैंड साइड लिखा, राइटिंग गंदी है लेकिन बता ठीक रहा हूँ, ठीक है, नोट करिए। This is the question number seventh. Okay, question कह रहा है cos pi plus x into cos minus x upon sine pi minus x into cos pi by two plus x. देखिए फार्मूले सब मालूम है आपको, वन एट्टी प्लस थीटा वाले, one eighty minus ninety plus ninety minus, ठीक है। फार्मूलों फार्मूलो नहीं होता है, फार्मूले का जो डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे दिया है उसकी फार्मूले देख लीजिएगा, अदरवाइज बुक में लिखे हैं उसमें देख लीजिएगा। देखिए कॉस 180 प्लस एक्स का फॉर्मूला होता है माइनस का कॉस एक्स, पहली बात, और कॉस माइनस थीटा होता है प्लस का कॉस थीटा, ये कॉस एक्स हो जाएगा अपान साइन 180 माइनस एक्स होता है प्लस का साइन एक्स, और कॉस 90 प्लस एक्स होता है माइनस का साइन एक्स। तो देखो ये माइनस और ये माइनस तो कैंसिल हो जाएंगे और ऊपर आएगा कॉस स्क्वायर एक्स और नीचे आएगा साइन स्क्वायर एक्स। तो आप जानते हैं कॉस अपान साइन कॉट होता है, तो this is cot square x, this is equal to right hand side, this you have to prove. ठीक है, देखिए नाइन्थ क्वेश्चन कह रहा है कि cos three pi by two plus x into cos two pi plus x cot, ये क्वेश्चन दिया हुआ है। ठीक है, अब आप कहेंगे पाई बहुत हो गया भाई, थोड़ी देर के लिए पाई से निजात पाना चाहते हैं तो पाई को 180 लिखते हैं, तो ऐसा करते हो यहाँ लिख देते हैं कॉस, इसको लिखेंगे 270 plus x into cos 360 plus x into cot 270 minus x plus cot 360 plus x. हमने क्या किया, पाई की वैल्यू रख दी है थोड़ा सा इजी करने के लिए। 180 वाले फार्मूले, 90 वाले, 270 वाले सब आप पढ़ चुके हैं। 270 का चेंज वही होता है जो 90 का होता है, यानी कॉस का साइन में, साइन का कॉस में, टेन कॉट आपस में चेंज होते हैं और सेक कॉसेक आपस में चेंज होते हैं। ठीक है, और 270 चूंकि ये वाली लाइन होती है, ये 270 लाइन है, तो इसमें यहाँ पर जो रहेगा वो ए एस टी सी के हिसाब से, चूंकि यहाँ पर कॉज है और 270 प्लस यानी कि यहाँ हम पहुँच जाएंगे, पॉजिटिव रहेगा, तो ये तो आपका हो गया कॉज एक्स, है ना। कॉस 360 प्लस एक्स, ये भी कॉज एक्स होगा, इनटू ब्रैकेट में cot 270 minus x, 270 minus हम रहेंगे थर्ड क्वाड्रेंट में, ठीक है, और कॉट वहाँ पॉजिटिव होता है, चेंज, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये 270 का चेंज होता है ना, कॉस चेंज हो जाएगा साइन में, रहेगा पॉजिटिव, चेंज होगा साइन में। इसमें क्या हो जाएगा, कॉट चेंज होगा टेन में, टेन एक्स और प्लस कॉट 360 प्लस, ये पूरा का पूरा एंगल 360 होता है, कुछ भी प्लस करोगे तो फर्स्ट में पहुंच जाओगे, वहाँ ऑल पॉजिटिव होता है, तो ये कॉट एक्स हो जाएगा। वैसे तो आंसर नहीं आया, तो अब चूंकि मजबूरी हमारी है कि इसको साइन कॉस में चेंज कर लेते हैं, कर लेते हैं, तो आएगा sine x into cos x into, यहाँ पर हमने इसको क्या लिख दिया, इसको लिख दिया sine x upon cos x, इसको क्या लिख दिया हमने, cos x upon sine x. देखिए ट्रिग्नोमेट्री में जब कोई प्रूफ नहीं हो पाता है तो ब्रह्मास्त्र होता है साइन कॉस। पूरे सिस्टम को साइन कॉस में चेंज कर दो, अपने आप बेचारा कहीं ना कहीं से आंसर वो ले आएगा। बेचारा नहीं मतलब वो पावरफुल होता है वो। Sine x into cos x. अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे sine x into cos x, तो ये साइन से साइन मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ होगा sine square x plus cos square x. और आप जानते हैं ये कैंसिल हो जाएगा और ये वन होता है तो ये वन हो गया। यही आपको राइट हैंड साइड में प्रूफ करना है। तो this is the question number ninth. ये फार्मूले आपको याद होने चाहिए, होने मतलब होने ही चाहिए। ओके, नोट करिए इसको। देखिए क्वेश्चन टेंथ कह रहा है sine n plus one x sine n plus two x cos n plus one x cos n plus two x is equal to cos x. हमको नहीं मालूम कैसे लगेगा एल एच एस। देखिए कुछ फार्मूला टाइप का अगर बनाएं तो एक एंगल आपका एन प्लस वन एक्स है, दो जगह लिखा हुआ है, और एक एंगल आपका एन प्लस टू एक्स है, दो जगह लिखा है। हम जानबूझ के एल एच एस ले लिया हमने, नहीं जानबूझ के एल एच एस नहीं ले लिया, तो एल एच एस ले लिया हमने। और हमने क्या किया, यहाँ पर एक एजम्पशन कर लिया, एन प्लस वन एक्स को हमने कैपिटल ए मान लिया और एन प्लस टू एक्स को हमने कैपिटल बी मान लिया, मान लेते हैं। तो we get, जब यहाँ रखोगे तो क्या आपको मिलेगा, we get sine A sine B plus cos A cos A into cos B. Formula आपको याद हो रहा होगा, cos A cos B plus sine A sine B is the formula of cos A minus B. ये कॉज ए माइनस बी का फार्मूला होता है। अब ए बी की वैल्यू उठा रख दो, गलती वैल्यू रखने में न करिएगा क्योंकि यहाँ पर ए और बी दो टर्म्स में है और बीच में नेगेटिव साइन है और मैथमेटिकल कैलकुलेशन आप कर रहे हैं, तो फिर गड़बड़ तो होने के चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं। ए की वैल्यू क्या लिखेंगे हम, एन प्लस वन एक्स लिखेंगे और माइनस करके इसको एन प्लस टू एक्स लिखेंगे। अब हम ब्रैकेट को खोलेंगे, देखो कैसे खुलेगा ब्रैकेट, कॉस एक्स को अंदर ले जाओ, फिर इसको भी ले ब्रैकेट खोल दो, तो ये क्या आएगा, n x plus x minus n x minus two x. N x n x अपने घर गई, तो ये आ गया कॉस माइनस एक्स। चूंकि कॉस माइनस थीटा आपका प्लस कॉस थीटा होता है, यही आपको प्रूफ करना था। अच्छा मान लिया आप यहाँ पर आ जाएं और आपको फॉर्मूला नहीं मालूम और गलती आपने कुछ नहीं की है, तो लिख दो, वही आना होगा, वही तो आएगा तभी तो आंसर आएगा, लिख दो, ऐसा नहीं होता ना, गलती भी हो सकती कहीं पर भी। ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा। देखिए क्वेश्चन ये है cos three pi by four minus x minus cos three pi four plus x minus x, ये प्लस है, is equal to minus root two sine x. वैसे तो हम कॉस ए प्लस बी खोल देंगे, यहाँ पर कॉस ए माइनस बी खोल देंगे, आ जाएगा आंसर, लेकिन ऐसा हम करेंगे नहीं। हमारे पास एक फार्मूला है cos C minus cos D का, तो आप लिखेंगे we know that, we know that cos C minus cos D का फार्मूला होता है minus two sine C plus D by two into sine C minus D by two. एक कंफ्यूजन इसमें क्रिएट हो रहा है, आपको हो रहा होगा कि यहाँ भैया D minus C by two लिखा जाता है, जब यहाँ डी माइनस सी लिखा जाता है तो यहाँ माइनस नहीं लिखा जाता है। ठीक है, तो ये फार्मूला अप्लाई करेंगे, तो अप्लाई कर दो फार्मूला।
जरा देखिए ध्यान से, इसका मतलब ये हुआ cos three pi by four plus x minus cos three pi by four minus x. अब ये आपका सी हो गया, ये आपका डी हो गया, ठीक है। तो पहले तो आए क्या आएगा, minus two sine C plus D by two, इतना प्लस इतना बाई टू। ज़रा ध्यान से करिएगा, तो इतना बोले तो three pi by four plus x plus three pi by four minus x, और जो भी ये रिजल्ट आया है इसमें बाई टू बाहर लिखे दे रहे हैं, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इन टू साइन, राइटिंग गंदी है, इसको मैनेज कर लीजिएगा, वन बाई टू हमने लिख दिया। अब देखो सी माइनस डी करना है तो इतना लिखेंगे तो आएगा three pi by four plus x, जब माइनस अंदर जाएगा तो इसका साइन चेंज हो जाएगा, तो minus three pi by four फिर प्लस एक्स। आप कैलकुलेट कर लो, यहाँ से एक्स एक्स कट जाएगा, यहाँ से थ्री बाई फोर कट जाएगा, यहाँ क्या आ जाएगा माइनस का टू साइन। अब देखो three pi by four plus three pi by four तो आएगा सिक्स पाई बाई फोर, और बाई टू ऑलरेडी नीचे लिखा हुआ है, इन टू साइन, यहाँ से टू एक्स आएगा तो टू एक्स बाई टू नीचे लिखा हुआ है। देखो टू थ्री जा, तो ये, ये एक सौ पैंतीस डिग्री लिखा हुआ है, तो minus two sine one thirty five degree into sine x, और साइन वन थर्टी फाइव को जब आप नाइन्टी प्लस फोर्टी फाइव या वन एट्टी माइनस फोर्टी फाइव करेंगे तो ये आपका माइनस प्लस रूट टू आएगा, ठीक है। एक मिनट, कहीं गलती हो रही क्या, two sine C plus D by two, हाँ ठीक है, तो माइनस टू इसकी वैल्यू आएगी one by root two into sine x. अब चूंकि आप जानते हैं कि रूट टू से टू कट जाएगा तो रूट टू आएगा, तो आ गया minus root two sine x. तो this is the R H S. Writing गंदी है, बार बार हम बोलते हैं, उसके लिए तो सॉरी फॉर that. तो ये समझ में आ गया होगा मेरे हिसाब से। अब ज़्यादा क्वेश्चन हो जाएंगे पूरी एक्सरसाइज के तो बड़ा बोरियत स्टूडेंट महसूस करते हैं। Next in the next video, तब तक नमस्कार।